Hello Everyone, Welcome to my Channel, तो कैसे हो आप सब? So दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने मात्र 15 रुपे का फेसल सेयर किया है आपके साथ और 15 रुपे का है तो इसका मतलब ये नहीं किया, ग्लुइंग नहीं करेगा आपके फेस को जिस तरीके से मैंने आपको बताया है इस वीडियो में उसी तरीके से आप अगर फॉलो करते हो सारे स्ट्रॉक को जो भी facial स्ट्रॉक बताया है और जिस तरीके से hand movement करना है हमें अपने face बे उस तरीके से अगर आप भी करते हैं तो आप पाएंगे मात्र 15 रुपय में 15-100 रुपय वाला गलो यकीन नहीं होता तो आप एक बार इसे ट्राइक जरूर करें सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले में face wash करना होता है उसके लिए आपको हिमालिया का 15 रुपय में एक face wash मिल जाएगा इससे अप अच्छे से अपने चेहरे को deeply clean कर लें क्योंकि facial करने से पहले अगर हम अपने face को अपने hand को अच्छे से clean करते हैं तो ही आपको जो facial के benefits हैं वो मिलेंगे और face अगर हम wash कर रहे हैं तो definitely हमारे hand भी wash हो जाएंगे इस तरीके से आपको चहरे को wash कर लें उसके बाद आप बहुत ही साफ कपड़ा आपको use करना है बिल्कुल भी गंदा towel कोई भी use ना करें चहरे में infection हो सकता है दोस्तो सो अच्छे से चहरे को पोचने के बाद आपको एक पतीले में गरम पानी डेनी है और पतला सा कपड़ा लेकर ढखकर आपको steam लेना है मात्र दो तीन मिनार तक अच्छे से steam लोगे तो आप देखोगे आपके चहरे पर बहुत ही अलग सा freshness फील होगा और उसके बाद हमें अपना first step शुरू करना है sorry second step जो है scrubbing का ये भी आपको ever youth में मिल जाता है मात्र पंदर रुपए का और सारी stroke आपको use करने है जो भी facial के stroke होते हैं guys और जब भी आप face scrub करें तो सुखे चहरे पर नहीं करना है हमें चहरा बहुत ही गीला कर लेना होता है ताकि dirt अच्छे से निकल सके अगर हम सुखे सुखे facial scrub करेंगे तो हमारा जो dirt से skin का वो और अंदर ही soak कर जाएगा इसलि सब्सक्राइब करें तो पंदर रुपए का सौरी दस रुपए का मैंने रोज वाटर लिया है और सारे stroke आप फॉलो करें जो सारे स्टेप्स में इसमें आपको बता रही हूं वह सारे स्टेप्स आपको करना है ताकि आपकी skin जो है वो टाइट रहे की and bright रहेगी क्योंकि skin लाइट रहेगी तो हमारी skin जवा और खिली खिली लगती है और इस तरीके से आप सारे स्टेप्स को फॉलो करें जहां भी आपके वाइट है ब्लाइक हैं वहाँ थोड़ा ज्यादा रब करें पर हाथ बहुत ही लाइट हाथों को रखना है जेंटल तरीके से आपको अपने face पर रब करना है उंगलियों से ही करें finger tip से ही आपको सारे steps करने हैं guys हथेलियों के इस्तिमाल आप बिल्कुल भी नहीं करना है आपको क्योंकि हथेलियों के इस्तिमाल से बहुत ज्यादा हमारे चेहरे पर जो होती है वो गर्माहाट हो जाती है और blood circulation बहुत ज्यादा तो आप याद हो जायेगा कि किती तरीके से करना है इस दो बार करो läuft हुझे और बहुत ही अच्छे से आप अपना सिक्योर कर लेघुए और यह बालों में लग जाता है तो कोई दिकर नहीं है थोड़ा सा तो वो लगता है उखाड़ने जब इसको हम निकालते हैं तब पर ये बाल नहीं निकालेगा अच्छे से सूखने देना इसे लगाने के बाद बहुत ही टाइटली मतलब बहुत अच्छे से सूखेगा तो ही ये अच्छे से निकलेगा और अपना असर छोड़ेगा इससे आपकी स्कीन टाइट भी होगी और ब्राइट भी होगी जब यह बहुत अच्छे से टाइट हो जाता है और धीली स्कीन वाले अगर यह सब्ता में एक बार करते हैं तो उनको बहुत जादा फाइदा होगा अगर आपकी स्कीन धीली पड़ रह हो जाता है तो अच्छे से निकाल लें उसके बाद आप अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वाउस कर लेंगे गाइस और आप देखेंगे कि आपकी स्कीन बहुत ही ज्यादा इस्मूथ और आपको बहुत ज्यादा फ्रेस फिल होगा जब आप इस तरीके से मात्र 15 रुपए के फेस्यल से आप पा सकते हैं आप अगर पार्लर में यही चीज करवाने जाओ ना तो आपको पंद्रा सौ रुपए लग जाएंगे पर जब हम फंद्रा रुपए में घर पर ही कर सकते हैं तो चांस क्यों छोड़े गाइस जरूर अपनाना चाहिए और फेस को अच्छे से वास कर लें आप जब भी फेस करें रोज वाटर जरूर लगाएं जब रोज वाटर लगाते हो ना फेस पे तो आपका जो फेस है वह हमेशा हैड्रेट रहेगा चेहरा स्मूथ रहेगा जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं चेहरे पर वह हटेंगे इसलिए जब भी आप फेस वास करें चाहिए आपका स्कीन तो जो भी हो फेस वास करने के बाद रोज वाटर जरूर लगाएं अजर टॉनर के रूप में उसके बाद यह मैंने जॉय का 10 रुपए का मॉस्टराइजर लिया है आप अच्छे से अपलाई कर लें फेस पर और आप देख सकते हैं मेरी स्कीन जो हो कितनी फ्लोलेस और टा थैंक यू सो माच बड़ाएं